हाई फ्रेंड्स वेलकन चानल फैक्ट कानेशा तो दोस्तो नवरात्री में जो उगना देता है भविश्य के शूब अशूब संकेत जानिये कैसे करें पहचान जी हा दोस्तो नवरात्री में जो बोने का काफी अधिक मतो है माना जाता है कि जो सुक संबरुती और खुश्याली का प्रतीक माना जाता है अगर आप भी घर में कलश ठापना की है तो जान ले कि जो से सम्मंदित शूब और अशूब संकेत तो दोस्तो शारदी नवरात्र में मा दुरगा की नव सुरूपो की विद्विद पुजा करने का विदान है शक्ती सुरूपा मा भगवती की विद्विद पुजा करने के साथ कलश की स्थापना की जाती है स्थापना के समय कलश के चार और जो बोने की परंपरा है कई जगों पर इसे ज्वार जैसे नाम से जानते हैं मिट्टी में बोय जाने वाले इन जोव का काफी अधीक मत्व है जोव बोने की परंपरा सदियों से चली आ रही है लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि आखिर क्यू जो बोय जाते हैं और इनके रंगों की साफसे क्या संकेत मिलते हैं यानि कि दोस्तु मातरानी क्या संकेत देना चाती है आपके जीवन से निगडित तो दोस्तु आईया जानते दोस्तु इस संकेत के बारे मे dogs इसे पूर मैरे चैनल को सबस्क्राइब आउश्य करें बेल आइकोन प्रेस करके आल बटन पर क्लिक चरूर करें तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो से तो दोस्तो जोक लेकर ये मान्यता है कि जितने अच्छे और लंबे होते है उस घर में उतनी ही ज़्यादा सूक संब्रुद्य आती है हर साल मिट्टी के बरतन में जो बोया जाता है अगर मिट्टी का बरतन नहीं है तो स्टील के बरतन में बोया जाता है जिहा दोस्तो कहा जाता है कि सुरुष्टी की पहली फसल जो ही थी इसे कारण इसे सबसे ज़्यादा शूब माना जाता है और देवी दिवता की पूजा करने से वो जल्द प्रसन होते है जी हाँ जो उगने के शुब संकेद अगर नावरात्री के एक दो दिन बाद जो उगने लगे और खुब हरा भरा हो तो ये शुब माना जाता है इसे सुक सम्रुद्धी से जोड़ा जाता है इसके साथी घर में हर किसी का स्वास्त अच्छा रहता है जो का अधिक बड़ा होना भी शुब माना जाता है जो का अधिक बड़ा होना खुशाली और सोबागयों को दर जाता है अगर जो सफेद और हरे रंके होते हैं तो भी शुब संकेत होता है इसका मतलब होता है कि आपकी पोजा से माप्रसन्न हो जाती है दोस्तो पीले रंग के जो उगते है तो माना जाता है कि जल्दी घर में खुशी आया दस्तक देने वाली है अगर जो का रंग नीचे से हरा और उपर से पीला है तो ये साल की अच्छी शुरुवात की और संकेत करता है और अंत बोरा होने का संकेत देता है जो उगने के अशुब संकेत जिहा दोस्तो बोय हुए जो डिक से धंक से पानी आधी देने के बाद भी नहीं उग रहे है तो ये आशूर माना जाता है, काले रंग के जो उगने आशूर माना जाता है. जिहा इसका मतलब है कि आने वाले समय में कई परिशानी का सामना करना पढ़ सकता है. अगर जो सुकी और पिली रंकी हो तो जीवाट में कई संकट आ सकते हैं इसलि jail कि अरधना जरूर करें और शामा याचना जरूर मांगे जी हा दोस्तों यदि आपके जो अठे अच्छे तरह से ठीक टाक आते है तो दोस्तों परेशानी की बात नहीं है यानि कि दोस्तो आप भगवान को धन्यवाद दे सकते है मातारानी के आपके उपर कुरुपा है यदि दोस्तो जो आपके बतायवे करम से आते है तो दोस्तो ये कुछ अशुप संकेत माना जाता है दोस्तो इसे नाराज होने की कोई ज़रुवत नहीं है क्योंकि दोस्तो माता रानी से माफी मांगने से सब आपका कुशल मंगल हो सकता है माता रानी की सेवा करने से दोस्तो आपके अच्छे दिनों की शुरुआत हो सकती है तो दोस्तो यदि आपके जो अच्छे नहीं आ रही है तो माता रानी को माफी मांग ले जी हा दोस्तो माता रानी की खूप सेवा करे दोस्तो आने वाले दिन में आपके उपर माता रानी की कुरिपा अवश्य बरसेगी तो दोस्तो आप के उडियों कैसा लगा अच्छा लगा हूँ तो लाइक शेर और कमेंट सरूर कीजेगा और कमेंट्स में जय माता दी आवशी लिखेगा धन्यवाद